आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि high court काफ़ी अच्छा अपना काम कर रहे हैं। फिर चाहे आप लोग दिल्ली high court का निर्णय देख लीजिए या फिर आपने देखा है गुजरात high court काफ़ी सरकारों को फटकार भी लगा रहे हैं कोरोना महामारी को लेकर। देखिए, आपने देखा होगा कि दिल्ली high court ने तो यहाँ तक कहा था कि ऑक्सीजन की आपूर्ति को अगर कोई बाधित करता है तो उसे हम लटका देंगे फांसी पर। आप समझ रहे हैं? फिर चाहे केंद्र सरकार को फटकार लगाई गई, दिल्ली सरकार को भी फटकार लगाई गई, लेकिन आपको देखने को मिलेगा इसमें madras high court ने आपके चुनाव आयोग को फटकार लगाई है और अच्छे से फटकार लगाई है। आप समझ रहे हैं? क्योंकि चुनाव आयोग की स्थिति आप किस तरह पहुंच चुकी है और किस जगह पहुंच चुका है आप सभी लोग जान रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि परीक्षाएं आपकी टाली जा सकती हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि चुनाव नहीं टाले जा रहे हैं और आप समझ रहे हैं कि कितनी भीड़ इकट्ठी की जा रही है। कोई ऐसे नियम कानून भी नहीं बनाए जा रहे हैं जिससे कम भीड़ इकट्ठी हो, और नेताएं धज्जियां उड़ा रहे हैं एक तरह से आप आचार संहिता का। फिर भी आपने देखा है चुनाव चुप, चुनाव आयोग चुपचाप बैठा हुआ तमाशा देख रहा था। तो देखिए आप लोग, एक madras high court वही है जो सबसे पुराना high court है। आप सभी लोग जानते होंगे कि अट्ठारह सौ बासठ में तीन high court की स्थापना हुई थी। इनमें से आपका एक तो madras था, एक कलकत्ता था, एक बंबई था, ठीक है। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि madras high court आपका तमिलनाडु, ये है तमिलनाडु और पुडुचेरी के लिए है, ठीक है, इन दोनों के लिए है। और एक बात और याद रखिए आप लोग, अभी हमारे देश में आपको 25 high court देखने को मिलेंगे, ठीक है। और आर्टिकल 214 है ना, 214, ये आपका high court से संबंधित है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। high court को आपको लोग उच्च न्यायालय के नाम से भी जानते हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और इसमें आप लोगों को मालूम होना चाहिए क्या कहा है, कोरोना रैली के दौरान आप किसी और ग्रह पर थे, ये किससे कहा है? चुनाव आयोग से। किससे? चुनाव आयोग से। आप लोगों को चुनाव आयोग के बारे में भी यही बता देते हैं हम लोग, फिर आगे आप लोगों को, ठीक है, आगे और बात कर लेंगे। तो आप सभी को मालूम होगा कि चुनाव आयोग हमारे यहाँ जो विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा और विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सब का चुनाव करवाता है। और एक क्वेश्चन आपसे इस तरह के क्वेश्चन सामान्यतः बन जाते हैं, और मैं कहता हूँ आप लोग परीक्षा की तैयारी नहीं करते हैं तब भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि जो स्थानीय आपके चुनाव होते हैं, जैसे सरपंच हो गया या फिर आप नगर पालिका, नगर पंचायतें, इन सब का चुनाव करवाती है राज्य निर्वाचन आयोग। हर राज्य में आपको निर्वाचन आयोग एक देखने को मिलेगा, वही करवाता है, ठीक है। और इसमें आपको याद रखना होगा, पहले आपके जो मुख्य चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन, और अभी करंट में बात करें, वर्तमान की बात करें तो अभी देखने को मिलेगी श्री सुशील चंद्रा, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए।
तो रैली के दौरान आप किसी और ग्रह पर थे? किससे कह रहा है? चुनाव आयोग से। बोला मद्रास हाईकोर्ट दूसरी लहर को एसी यानी कि चुनाव आयोग जिम्मेदार है और आपके अफसरों पर अफसरों पर हो मर्डर का केस। क्योंकि आपने देखा है कि चुनाव के दौरान एक तरह से किस तरह से कोरोना फैला हुआ है। और अभी आप लोग ये भी जान लीजिए कि पश्चिम बंगाल के आंकड़े आना अभी बाकी हैं। और आप समझिए कि इतनी डेथ हो रही तो इसके लिए जिम्मेदार आखिर कौन है, आप समझ रहे हैं। और आपके एक बड़ी विडंबना बनी हुई कि आप सोचिए कि एक तरह से रोका भी नहीं गया चुनाव, आपकी परीक्षाएँ टाली जा सकती हैं लेकिन चुनाव नहीं टाली जा सकते हैं। आगे इसने कहा है कि आप देखेंगे देश में कोरोना केस लगातार बढ़ रहे हैं और इस बीच मद्रास हाईकोर्ट ने चुनाव आयोग को फटकार लगाई है और अदालत ने चुनाव आयोग से कहा है कि जब चुनाव चुनावी रैली हो रही थी तो आप किसी और ग्रह पर थे क्या? और अदालत ने कहा है कि आपकी संस्था कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर के लिए जिम्मेदार है, किसी को तो जिम्मेदारी लेनी होगी, आप खुद समझ जाएँगे। और हाईकोर्ट ने चेतावनी दी है कि यदि यदि चुनाव आयोग कोविड नाइन्टीन प्रोटोल का प्रोटोकॉल का पालन सुनिश्चित करने के लिए उचित योजना नहीं बनाई तो दो मई को मतगणना रोक दी जाएगी। ये प्रोटोकॉल आजकल आप देख रहे होंगे काफ़ी शब्द चर्चा में बना हुआ है। अरविंद केजरीवाल को आपने देखा है कि प्रधानमंत्री साहब ने फटकार लगाई और खुद आप देख रहे होंगे कि सभी नेता कम से कम प्रोटोकॉल जो भी चुनाव आयोग के थे, नियम ने जो भी बनाए गए थे, उनकी धज्जियां उड़ाते दिखे। ठीक है, चीफ जस्टिस संजीव बनर्जी ने चुनाव आयोग से कहा है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य का सबसे अधिक महत्व है और यह चिंताजनक है कि संवैधानिक अधिकारियों को ऐसे संबंध में याद दिलाना पड़ता है। उन्होंने कहा है कि लोकतांत्रिक अधिकारों का आनंद तो तभी ले सकता है जब वो जीवित रहेगा। यानी कि आप समझिए कि अगर लोग जीवित ही नहीं रहेंगे तो आपके चुनाव करवाने का या चुनाव जीतने का क्या मतलब रहेगा। ठीक है, और आप समझिए कि जिनके लिए आप लोग गाते रहते हैं उन्हीं को आप लोगों ने एक तरह से मौत के मुँह में ढकेल दिया। और एक और आप देखेंगे कि काफ़ी आपने, चाहे आपका इससे पहले आपका मध्य प्रदेश में हो उपचुनाव हुआ था या फिर आप लोग बिहार चले जाइए, यहाँ भी काफ़ी आप लोग देखने को मिलेगा कि धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। एक और बड़ी आज न्यूज अच्छी निकली, एक विदेशी अखबार ने लिखा है, अहंकार, अंधराष्ट्रवाद और आयोग नौकरशाही ने भारत को तबाही में झोंका। अब किसकी बात कर रहा हूँ ये आप लोग बेहतर समझते होंगे। ठीक है, तो यही कहानी है, याद रखिए।